अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ शेयर करूंगी paneer tikka wrap की रेसिपी। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले लिए एक बोल, उसमें ले लिया है वीट फ्लोर। वीट फ्लोर आप ले सकते हो, साथ ही अगर आपने वीट फ्लोर में नहीं बनाना तो मैदा भी ले सकते हो। साथ ही ऐड कर दिया है सॉल्ट, शुगर और इसके बाद इसे अच्छा सा सॉफ्ट सा डो बना लेंगे, जिस तरह हम लोग पराठे का डो बनाते हैं। अच्छा, सबसे पहले पराठे का डो इसलिए बनाएंगे कि जब तक कि हमारा आटा सेट हो जाएगा अच्छा तरीके से। तो बस इसके बाद इसे सॉफ्ट सा इसका डो रेडी करने के बाद इसे साइड पे रख देंगे, क्योंकि आपके आटा जो है डो सेट होने में कम से कम दस से लेकर पंद्रह मिनट तक लग जाते हैं। तो बस इसे अब ये हमारा डो रेडी हो गया। थोड़ा सा ऑयल आप ऊपर लगा के इसे साइड साइड पर रख दें सेट होने के लिए। अब अपने टिक्का पनीर टिक्का की प्रिपरेशन कर लेते हैं। इसके लिए ले लिया है पनीर, 200 ग्राम पनीर है ये। और इसके अलावा आपने अगर ज़्यादा बनाना है तो चीज़ों की क्वांटिटी बढ़ा लें। साथ ही कुटी हुई लाल मिर्च ऐड किया है, चिली फ्लेक्स, चाट मसाला, अमचूर powder, red chilli powder, tikka boti masala मैंने ऐड किया। आपके पास अगर टिक्का बोटी है तो वो ऐड करें, नहीं है तो तंदूरी मसाला ऐड कर लें। लेकिन आपने एक मसाला लाजमी इसमें टिक्का बोटी या तंदूरी का ऐड करना है। इसके बाद इसमें ऐड कर दिया है थोड़ा सा सॉल्ट और इसके बाद अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये देखें पनीर हमारा अच्छी तरह से कोटिंग हो गया है। आप अपनी वेजेस इसमें ऐड कर लेंगे। रेड कैप्सिकम लिया है, येलो कैप्सिकम लिया है, ग्रीन कैप्सिकम लिया है और साथ ही लिया है अनियन। इसकी सबसे मज़े की बात यह है कि आप इसे इस तरह ड्राई भी खा सकते हैं और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये रैप की। और अगर आपने रैप नहीं बनाना तो ईज़िली आप इसे किसी भी चीज़ के साथ, सैंडविचेस के साथ या फिर आ, किसी भी आप रोटी में रोल कर लें तो इस तरह से आप बना सकते हो। आप हेल्दी स्नैक्स से भी है ये और साथ ही हेल्दी मील भी है, टिफ़िन में भी दे सकते हो, साथ ही आप डिनर मेन्यू में भी बना सकते हो। तो इसके बाद अब इसे एक पैन लिया है, थोड़ा सा ऑयल ऐड किया और इसके बाद अपने सारे वेजेस, पनीर सब एक साथ ही मैंने ऐड कर दिया। ओवर कुक नहीं करना कुछ भी, थोड़ा सा सिर्फ सौते करना है बस। क्रंची हमारी वेजेस रहेंगे, बिल्कुल ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना। साथ ही ऐड कर दिया hot sauce, chilli sauce, tomato ketchup. अब इसके बाद दो बार और हम चलाएंगे और ये हमारा रेडी हो गया, क्योंकि हमने कुछ भी ढक के नहीं बना पकाना इसे। और साथ ही अब देखें आटा हमारा सेट हो गया था। अब पराठे की प्रिपरेशन कर लेते हैं। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर एक टिप्स देना चाहूँगी कि अगर आप paneer tikka wrap बना रहे हो तो कभी भी आप पनीर को कवर करके कुक ना करें, क्योंकि इससे आपकी पनीर की सारी जो है ना न्यूट्रिशंस ख़त्म हो जाती हैं। तो पनीर को हमेशा आप लास्ट में एंड में ऐड करें और इससे क्या होगा, आपका पनीर हमेशा से फुल न्यूट्रिशंस में रहेगा। तो ये देखें आप पराठा हमने इस तरह से लेयरिंग वाले पराठे बनाए हैं और आप चाहें तो जैसा भी बना सकते हैं, लेकिन आप इस तरह से अगर रोल में पराठा बनाएंगे तो आपकी ज़बरदस्त लेयर निकल के आएगी। और अब इस तरह से सारे पराठे रेडी कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे।
अच्छा, मुझे आप लोगों ने के कमेंट्स आए थे लास्ट वाले वीडियो में, तो बहुत अच्छा मुझे लगा, मुझे लगा कि मेरी सारी मेहनत वसूल हो गई। तो सही बात है कि जब आप सबके कमेंट आते हैं, फीडबैक इतना अच्छा आता है, तो हमें बनाना वीडियो बनाना भी अच्छा लगता है। हमें लगता है कि हाँ, हमने जो भी ना एफर्ट किया था उसकी कुछ तो हमारा रिज़ल्ट आया। तो ये दोनों तरफ से अच्छी तरह से हमने गोल्डन ब्राउन सेक लिया है और अब इसे निकाल लेंगे और इस तरह से अपने सारे पराठे रेडी कर लेंगे और थोड़ा सा पराठा ठंडा हो जाएगा, फिर इसे फोल्ड कर लेंगे। अच्छा, आप इसे सैंडविचेस में बना सकते हो सेम प्रोसेस से, लेकिन आपने पनीर को ओवर कुक ना कीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपका पनीर और वेजेस थोड़ा सा क्रंची सा रहेगा। तो बस अब इसे मायोनीज़ मैंने पहले लगा लिया है और अगर आपने ग्रीन चटनी लगानी है तो वो ऐड कर दें, लेकिन मैंने इसलिए मायोनीज़ लगाया, ग्रीन चटनी बहुत स्पाइसी हो जाती है। तो बस इसके बाद मायोनीज़ लगाने के बाद इसमें अपनी फिलिंग ऐड कर देंगे और इसके बाद इसे फोल्ड करते जाएंगे। बहुत मज़े की रेसिपी है, तो ट्राई कीजिएगा और बताइएगा मुझे आप लोगों को कैसी लगी ये रेसिपी। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, साथ ही मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि जब आप सब मुझे फॉलो करते हैं और कहते हैं कि हम आपके यूट्यूब चैनल से आए हैं, थैंक यू सो मच। और यहाँ पर सारे रोल्स को इस तरह से सारे तैयार कर लिए थे और अब इसे कट कर लेंगे। अच्छा, आप इसे ना बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बहुत बहुत जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा। मिलता हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ, जो कि आपके लिए विंटर स्पेशल होगी। इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि आपके लिए बहुत ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आऊँ विंटर स्पेशल। अपना और अपनों का खूब सारा ख्याल रखिए, मुझे अपनी ख़ास दुआ में याद रखिए। और ये देखिए मज़ेदार सा हमारा टिक्का रैप रेडी है, आप देख सकते हो सारे में पनीर नज़र आ रहा है, तो ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक देना मत भूलिएगा। और इंशाल्लाह मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।